में कल से बदला होने वाले हैं, क्या बदला होंगे, कौन से शेयरों के एंट्री होगी, कौन से बाहर होंगे इसका पूरा लेखा जोखा लेकर हमारे से योगी सौमित सरकार हमारे साथ जुड़ गए है सोमई बताईए क्या चेंजिस होने वाले हैं और किस तरह का inflow या फर outflow देखने को मिलेगा शेयर कों से होंगे MSCI की चेंजिस पहले ही अनॉंस कर दिये गे थे बट जो adjustment date है वो कल की है मतलब जो भी inflow या outflows जो changes होए है उन shares में कल देखने को मिलेंगे अब अनुवामा के हिसाब से जो net inflow हो सकते है इंडिया में वो करीब 500 million US dollars का है अब stock specific अगर हम बात करें तो inclusions में नाम है max healthcare का जिसमें सबसे ज़ादा inflow होगा करीब 312 million US dollars का जो की करीब 9 times है उसके 20 day average volume के सामने उसके अलावा Hindustan Aeronautics और Sona BLW ये दोनों ही stock include हुए है जिनमें inflow करीब 170 to 196 million US dollars का होगा जो की करीब 5 to 7 times इसके 20 day average volume के सामने है अब exclusion के सामने अगर हम बात करें तो अडानी transmission, अडानी total gas और industrial ये तीनों ही stock exclude होने वाले है इंडेक्स के जिसके जो outflow होगा वो करीब 84 to 190 million US dollars होगा जो की करीब 5 to 10 times है इसके 20 day average volume के सामने अब weight additions के अगर हम बात करें तो यहाँ पर कोटक महिंदरा बैंक focus में आदा क्योंकि इस stock में सबसे ज़ादा inflow आने की expectations है क्योंकि जो कोटक महिंदरा बैंक का weightage है index में वो बढ़ गया है और inflow जो होगे वो करीब 800 million US dollars का होगा जो की करीब 8 times है इसके 20 day average volume के सामने है उसके अलावा गर हम देखें तो ONGC, Ultra Tech, Indigo, NTPC और Power Grid यह सभी key stocks है जिसमें करीब 50 to 71 million US dollars की inflow expected है जो की करीब 2 to 8 times इसके 20 day average volume के सामने है उसके अलावा JSW Steel, Shree Cement और BPCL पे भी focus रहेगा क्योंकि करीब 35 to 73 million US dollars के outflows expected है की तीनों ही stocks के weightages कम हुए है जिसके वजे से outflows होने वाले है और जो outflow का amount है वो करीब 3 to 5 times है इसके 20 day average volume के सामने है